Hi friends, Thakurelectrical के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है speed control of DC shunt motor, यानी कि DC shunt motor की स्पीड कंट्रोल की विधियाँ। तो यहाँ पे मैंने शंट मोटर की स्पीड कंट्रोल की तीन विधियों के बारे में बताया गया है कि तीन विधियाँ यहाँ पे है जिनके द्वारा हम DC shunt motor की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं, और यहाँ पे उनके डायग्राम बनाए हुए हैं, यहाँ पे उनके बारे में वो विधियाँ बताई गई है। तो सबसे पहली विधि है आर्मेचर कंट्रोल विधि। तो आर्मेचर कंट्रोल विधि को डायग्राम की मदद से समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्मेचर कंट्रोल विधि में क्या होता है कि आर्मेचर के सीरीज में एक वेरिएबल रेजिस्टेंस जोड़ दिया जाता है, जिसकी मदद से क्या होता है कि जो आर्मेचर के अक्रॉस में जो पीडी होती है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है, वो कम हो जाता है, जिस कारण से हमारी स्पीड कम होती है। तो आर्मेचर कंट्रोल विधि में क्या होता है, आर्मेचर की सीरीज़ में वेरिएबल रेजिस्टेंस जोड़ दिया, जिसके कारण से पोटेंशियल डिफरेंस कम होता है आर्मेचर के क्रॉस में, और जिसके कारण क्या होता है कि स्पीड भी कम होती है। लेकिन इसके कुछ लॉस है, इसमें यहाँ पे देख सकते हैं इसकी हानियाँ लिखी हुई है। अधिक पावर लॉस होता है इसमें, और मोटर जो है साधारण स्पीड से अधिक स्पीड पर नहीं चल सकती। मतलब जो मोटर है वो रेटेड स्पीड से कम स्पीड पर चल सकती है, उससे ज़्यादा स्पीड पर नहीं चल सकती इस विधि के द्वारा। तो ये इसके लॉस थे। दूसरी विधि है field control method. Field control method में आप देख सकते हैं, फील्ड कंट्रोल मेथड में जो वेरिएबल रजिस्टर है वो फील्ड के सीरीज़ में जुड़ा होता है। ये जो शंट फील्ड यहाँ पे लगी हुई है, इसके सीरीज़ में वेरिएबल रेजिस्टेंस जुड़ा होता है, जिसके द्वारा क्या होता है कि जो फील्ड का फील्ड फ्लक्स होता है उसको कम किया जा सकता है। इसमें क्या होता है, फील्ड के फ्लक्स को कम या ज़्यादा करने से मोटर की स्पीड को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। जो मोटर की स्पीड होती है वो होती है फ्लक्स के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि जब हम फ्लक्स को बढ़ाएंगे तो स्पीड घटेगी और जब फ्लक्स को घटाएंगे तो स्पीड बढ़ेगी। इस तरह से जो है सीरीज़ मोटर सॉरी इस तरह से जो है फील्ड कंट्रोल मेथड में स्पीड कंट्रोल होती है। इसमें फ्लक्स कैसे कंट्रोल होगा, यानी कि इसमें जब हम फील्ड में करंट को कम या ज़्यादा करेंगे, करंट की मात्रा को बढ़ाने और घटाने से क्या होता है कि फील्ड फ्लक्स बढ़ता और घटता है, जिसके कारण से स्पीड भी घटती बढ़ती है। तो मैंने बताया कि speed is inversely proportional to flux, flux के विलोमानुपाती होती है स्पीड। तो इस विधि के लाभ है कि इस विधि में जो है साधारण स्पीड से पंद्रह से तीस परसेंट तक अधिक स्पीड ले सकते हैं, यानी कि जो रेटेड स्पीड है उससे पंद्रह से तीस परसेंट तक ज़्यादा स्पीड इस विधि में ले सकते हैं। और ये विधि जो है आसान और सस्ती विधि है। लेकिन इसमें एक फॉल्ट है, वो है कि फ्लक्स के कम करने पर क्या होता है कि आर्मेचर का करंट बढ़ता है, और आर्मेचर के करंट बढ़ने से क्या हो सकता है कि आर्मेचर के जलने का खतरा रह, रह सकता है। ये इसका एक लॉस है।
लास्ट मेथड है हमारा जो स्पीड कंट्रोल का है वो है सप्लाई वोल्टेज को नियंत्रित करके। यहाँ पे आप देख सकते हैं सप्लाई वोल्टेज को नियंत्रित किया है। सप्लाई वोल्टेज को नियंत्रित करने के लिए जो है मेन सप्लाई के सीरीज़ में हमारे को वेरिएबल रेजिस्टेंस जोड़ना पड़ता है। इस विधि में जो है लाइन के सीरीज़ में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हमारे लाइन के सीरीज़ में जो वेरिएबल रेजिस्टेंस है वो लगा दिया गया है। इस कारण से इससे क्या होता है कि जो हमारी मेन वोल्टेज है वो आगे कम या ज़्यादा हम वेरिएबल रेजिस्टेंस रजिस्टर से कर सकते हैं, जिस कारण से हमारी जो मोटर में वो वोल्टेज कम या ज़्यादा होगी, जिस कारण से जो स्पीड भी है वो कम और ज़्यादा होगी। इस विधि का ज़्यादा यूज़ नहीं किया नहीं किया जाता है, इसको कभी-कभी ही यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो स्पीड है वो रेटेड स्पीड से ज़्यादा स्पीड पर हम मोटर को नहीं चला सकते। इस विधि से केवल हम वोल्टेज को घटा सकते हैं, वोल्टेज को बढ़ा नहीं सकते। वोल्टेज घटेगी तो स्पीड भी घटेगी, इसलिए रेटेड स्पीड से कम स्पीड पर अगर हमारे को मोटर चलानी है तब इस विधि का यूज़ कर सकते हैं। अगर स्पीड को बढ़ाना हो तो इस विधि का यूज़ नहीं किया जा सकता है। तो हमारे पास फील्ड कंट्रोल मेथड ही उपयोगी है। इसके द्वारा हम फील्ड फ्लक्स को बढ़ा सकते हैं और इसके अब यहाँ पे लाभ दिया है, यहाँ पे पंद्रह से तीस परसेंट तक रेटेड स्पीड से ज़्यादा स्पीड पर इसको घुमा सकते हैं इस विधि के द्वारा। तो ये थी आज की मेरी वीडियो जिसमें मैंने आपको शंट फील्ड की स्पीड कंट्रोल के बारे में बताया, सॉरी shunt motor की स्पीड कंट्रोल के बारे में बताया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video.